कि नुश्कार दोस्तों क्लास सेवंत मारा स्टेड वोर्ड मैथमेटिक शाप्ट नुम्बर त्री एचसेफ एंड एलसियम प्रैक्टिस सेट 14 अब जो 14 में कुश्चन स्वाल होंगे वो एचसेफ और एलसियम जो भी मितरसम ने पहले ली हैं उसी के आदार पे कुश्चन सभ को अनुरुद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें अपनी दोस्तों में शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएं अब कॉश्चन नुम्बर बन दिखें चूज दे करेक्ट और राइट नुम्बर तो जो भी आप्शन यहां पर दिएगा है नन आप दिस नहीं है तो इन सभी से ही चेक करिए और इन से इन नंबर में से जिस नंबर से इन दोनों को डिवाइड होगा उन में से जो हाइस्ट होगा वो इनका एट से फोगा अब देके 30 से 30 से 120 और 150 को डिवाइड करना है तो 170 यहां पर यहां पर कैंसल होगा 345 तो कंप्लेटी होता है 3745 से देखे 120 और डिवाइड वाइड खशन अगर हम यहां पर 5 से तो 5 से दिवाइड करेंगे तो 15 C टॉइड होगा 15डे 3's are 45, 15, 8's are 120, 8 by 3, अब 3 से 8 को divide नहीं होगा तो यहाँ पे completely divide 45 से 120 को नहीं होगा, अब 20 से 120 को तो होगा, लेकिन 150 को नहीं होगा 120 से 120 को होगा, लेकिन 120 से 150 को नहीं होगा divide तो जो 30 है 30 is the highest common factor of 120 और 150 या तो आप यहाँ पे हैसे find कर सकते हैं, या फिर जो भी हमने method पहले लिए है prime factorization method उससे हम इन दोनों का HCF find कर सकते हैं अब जो next question है वो देखिए, question number 2 the HCF of this pair of numbers is not 1 तो जो यहाँ पे pairs दी गई है, इन में से कौन से pair का HCF 1 नहीं है, अब 1 HCF कौन से number का होगा देखिए, highest common factor मतलब दोनों में common factor कुछ भी नहीं है, तब 1 होता है, तो ऐसी conditions हमें कब-कब मिलते हैं, जब दोनों में से एक number prime हो, या फिर दोनों भी number prime हो दोनों में से एक number prime हो और जो prime number है उससे दूसरे number को divide ना होता हो, तब अब देखिए, 13 और 17, दोनों भी prime numbers हैं, तो इनमें HCF 1 है 29 और 20, दोनों भी दोनों भी number यहां पे prime नहीं है, एक 29 prime है, लेकिन 20 prime नहीं है लेकिन इन दोनों का common factor कोई और है नहीं तो ये co prime भी number होता है तो हमें co prime number find करना है तो ये, ये हो गया, ये 2 हो गया अब 15 और 14 इन दो numbers, ये भी दो numbers co prime है अब 2 से 7, 14 को divide होता है लेकिन 2 से 15 को नहीं होगा 7 से 14 को होता है 7 से 15 को नहीं होगा 15 को 3, 5 से होता है, लेकिन 14 को नहीं होगा, तो इनका है common factor 1 ही है, तो हमें ऐसे find करने, ऐसे pair find करने है the hcf of this pair of numbers is not 1 hcf1, hcf1, hcf1 not 1 hcf यहां पर होगा 20 और 40 इनका highest common factor होगा 20 तो hcf1 40 और 20 इस pair का नहीं है मैं question number 2 देखे अभी find the hcf and lcm hcf और lcm find करना है तो आप देखिए यहां पर हम directly भी लिख सकते है 14 to the 28 तो मैंने एक पहले आपको यह point बताया था कि अगर किसी एक number से दूसरे number को divide होता है तो उन दोनों में जो smallest number होता है वो hcf होगा और जो greatest number होगा वो होगा lcm 14 to the 28 तो 14 hcf lcm 28 अब इनको आप ऐसे भी find कर सकते है 14 और 28 इन दोनों को 2 c divide करिए 2 से होगा 2 से बंजा 2 बंजा 2 बंजा 2 बंजा 2 फोर्जा 8 फिर दोनों को 7 से 7 बंजा 7 बंजा 7 बंजा 14 अब यह cf find करना है तो इनका मुल्टिप्लिकेशन 2 x 7 14 और LC हम वाँ में बंजा बंजा 2 x 7 14 x 2 28 सेकेंड जो कॉशन है उसमें 15 25 और 30 अब तीन नमबर हमें यहां पर दिये गए हैं तीन नमबर में से अब देखें 15 से 30 को तो डियाइड होता है, लेकिन 25 से नहीं होगा, तो इसलिए जो greatest number है, वो हम यहाँ पे LCM के तोरपन नहीं ले सकते हैं, और 15 से 30 को तो डियाइड होता है, लेकिन 15 से 25 को नहीं होगा, तो 15 भी यहाँ पे HCF नहीं होगा, और 30 LCM नहीं होगा, तो जो हमने पहले method ली है, उस मेतर से हम यहां पर स्वाल करेंगे 15, 25, 30 तीनो नमबर को 5 से डिवाइड होगा 5, 30, 15 5, 5, 25 5, 6, 30 अब जब तीनो को डिवाइड हो गया है तो उसके बाद हमें फिर और तीनो को डिवाइड होता है क्या हो चेकन है अब तीनो को डिवाइड नहीं होता है यहां पर तो फिर दो दो नमर को चेक करना है 3, 5 को नहीं होगा 5, 6 को नहीं होगा 3, 6 इन दोनों को 3 से डिवाइड होगा तो 3 बंदा 3 5 को एजरीज रखना है 3, 2, 6 अब देखे जब तक हमें HCF फाइंड करना था लेना है तब हमें इसके आगे के लेने है तो HCF में हमें 5 ही लेना है और LCM के लिए हमें यहां पर एदो और अब दो तो LCM होगा 5 इन्टो 3 इन्टो 5 इन्टो 2 तो 5 इन्टो 2, 10 होगा 10 इन्टो 15, 15 इन्टो 10, 150 LCM होगा और HCF होगा 5 तो जो सेकेंड कर्शन मतलब इसके पहले हमने जो लिया है वो अलाकि वो थर्ड कुर्शन में है find the LCM सिर्फ LCM find करना है तो हमने उसका HCF और LCM दोने ही find कर लिया है अब जो कुर्शन नुबर 2 का कुर्शन नुबर 2 है वो हम यहां पर solve करेंगे 32 और 16 तो इनका HCF होगा 16 और LCM होगा 32 तो अब जो मेथड़ है प्राइम फेक्टराइजेशन की उससी भी आप solve कर सकते हैं तर्ड कुर्शन देखे 17 102 और 170 यह तीन नंबर से है तो अब हमें तीनों का HCF और LCM दोनों find करना है तो 17 102 और 170 अब जब HCF find करना है तब तीनों को जब तक divide होगा तब तक हमें divide करना है तो 17 102 और 170 यह तीनों नंबर 17 के table में है तो अब तीनों को भी 17 से divide होता है 17 1 जा 17 17 6 जा 102 और 17 10 जा 170 तो HCF होगा 17 क्योंकि अब इन तीनों नंबर को किसी भी नंबर से divide नहीं होगा वन चोड़कर तो वन हमें लेना ही नहीं है तो 17 होगा इनका HCF अब जब हमें LCM find करना है तब इसके आगे भी हमें divide करना है तो कैसे डिवाइड करना है देखे 6 और 10 इन दोनों नंबर्स को अब जिससे होगा अब 3 और 5 को किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा तब इन से भी का मल्टिप्लिकेशन करिए 17 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 5 तो कैसे करना है 5 इंटू 2 10 17 इंटू 3 51 और 2 इंटू 5 10 10 से अगर हम मल्टिप्लाइ करेंगे तो 510 तो यह होगा इनका है सेफ सेफ 17 इंटू 510 इंटू कुशन नंबर 4 देखे 23 और 69 तो इनका है सेफ होगा 23 त्रीजा 69 होता है तो जो स्मालेस्ट नंबर है वह सेफ और जो ग्रेटेस्ट नंबर है इन में दोनों में तो वह होगा LCM तो कॉशन नंबर 5 में जो नंबर से हैं वह है 21 49 और 84 अब अगर हम इन तीनों नंबर्स को थोड़ा गोर से देखेंगे तो इन तीनों नंबर्स को सेवन से डिवाइड होता है यह हमें पता चल जाएगा तो अब सेवन से इन तीनों को डिवाइड करना है तो अब तीनों को नंबर को किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे दो प्राइम नंबर्स आ गए हैं तो हमें इनका सेवन और यल सीम के लिए हमें आगे और डिवाइड करना है क्योंकि 3 और 12 इन दो नंबर्स को 3 से डिवाइड होगा तो 3 बन जा 3 सेवन को एज़िज रखे 3 4 जा 12 अब 7 और 4 को किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता तो इसलिए हमें इन दोनों का और इनका मुल्टिप्लिकेशन करना है तो 7 इन्टो 3 इन्टो 7 इन्टो 4 अब इन सेवन का मुल्टिप्लाय करेंगे तो 7 इन्टो 749 इन्टो 3 इन्टो 4 12 इनका मुल्टिप्लिकेशन करेंगे तो 12 9 जा 108 बोरो 10 12 4 जा 48 अडिशन करेंगे 58 तो यहाँ आपे 58 तो 588 यह होगा इन्टोनों का तीनो नुम्बर सुका यल्सियम और इनका यल्सियम स्वारी यह सेफ होगा 7 तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों कोशन 2 जो है 1 और 2 मैं 1 और 2 हो चुके हैं अब इसके बाद part 2 आएगा practice it 14 का तो उसमें हम कोशन नमबर 3 लेंगे और 3 का हमने एक कोशन अभी इसे में स्वाल कर दिया है second तो वो हम वहाँ पे नहीं लेंगे direct 1 के बाद 3, 4, 5 और जो अगे कोशन से हैं वो हम स्वाल करेंगे तेंक्यू दोस्तों